Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूं, देखिए बात करेंगे Long Term Investment लर्निंग की, और साथ के साथ एग्जाम्पल होगा IT Stocks का, एक नहीं बल्कि अनेक IT Stocks का, जिसमें TCS, Infosys जैसे महारथी प्लेयर भी हैं, एल LTI यानी कि और MindTree जैसे प्लेयर जो कि आसमान पे पहुंचे हैं वो भी है। लेकिन ये स्टॉक्स हमें एक बहुत बड़ी लर्निंग देते हैं, उस लर्निंग को समझने की कोशिश करेंगे डिटेल में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी, और साथ में वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। और बहुत इंपॉर्टेंट रिस्क मैनेजमेंट के बारे में और Stock Market के बारे में अपने तक चीजें सीमित न रखिए, जो भी आप सीख रहे हो उनको लोगों को भी अपनी सराउंडिंग्स में भी अवेयर करते रहें, क्योंकि लर्निंग बहुत इंपॉर्टेंट है। एजुकेशन और इंफॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट। प्राइस एक्शन अभी तक इंडिया में, मैं ये कहूंगा Stock Market में लोग बहुत कम अवेयर हैं इन सब चीजों के बारे में, स्पेशली रिस्क मैनेजमेंट के बारे में। तो अवेयरनेस स्प्रेड करना भी आपका काम है रिस्क मैनेजमेंट के बारे में। आज Nifty IT stock, Mindtree, Coforge, यानी कि पहले इसका नाम क्या था कोफोर्ज का, एनआईटी टेक्नोलॉजीज लिमिटेड, कोफोर्ज आज इसका नाम है। वो लोग जो इसमें काम करते हैं उनको जो जरूर पता होगा उनको ये चीज। और LTI, HCL Technologies, Mphasis, Wipro, TCS, Tech Mahindra, Infosys और एलएनटी टेक्नोलॉजीज सर्विसेज। अगर आप देखा जाए इसमें LTI, LTTS, MindTree, ये तीनों क्या हैं, ये एक ही एक ही थाली के चट्टे बट्टे, मैं कहूंगा ये सब कुछ एक ही है, क्योंकि ये तीनों ही एलएनटी की कंपनीज है, ये मान के चलिए। MindTree भी खरीद लिया एलएनटी ने, LTI ऑलरेडी, LTTS अब आपको हो गया Nifty IT में तो इन्हीं का बोलबाला है, लेकिन TCS, Infosys बड़े प्लेयर यहाँ पे हैं। लेकिन आज मैं ये सब चीज आपको क्यों बता रहा हूं, आज की डेट में अगर आप देखोगे यहाँ पे MindTree कहाँ, मैं मंथली चार्ट के ऊपर फोकस करूंगा। और अक्सर मैं आपको हमेशा कहता हूं कि अगर आप Long Term Investment की बात करते हो तो मंथली चार्ट के ऊपर फोकस कीजिए, मंथली चार्ट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब ये, ये स्टॉक है, ये MindTree का स्टॉक है। अगर मैं यहां पे देखूं, बहुत ध्यान से देखना, ये ऐसा नहीं कि एक अभी आपको यहां पे इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी की तलाश करनी है, नहीं, आपको यहां पे लर्निंग है और बाकी स्टॉक्स में आप उसको यूज कर सकते हो। पहले तो ये पार्ट देखिए, ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि नहीं है। उसके बाद बहुत बढ़िया रैली यहां पे आती है। फिर ये, ये करेक्शन देखिए 2017-18 से लेके कितनी लंबी ये करेक्शन रही, ये पूरे पार्ट को देखिए। इवन अगर मैं कहूं 2020 में जो ये फॉल बॉटम पॉइंट था उसी तरीके का देखिए लो पॉइंट, एक हायर लो पॉइंट, ये देख रहे हो ना 2020 का फॉल जो ये था। और फिर ये मोमेंट बहुत इंपॉर्टेंट, ये मोमेंट जरा देखिए, इसको आप कहते हो और मैं कहता हूं रेलवे ट्रैक।
रेलवे ट्रैक एक ऐसा एक ऐसा आप इसको आ, मैं ये कहूंगा कि आप ये कह सकते हो कि भाई बुलिश एनगल्फिंग, बियरिश एनगल्फिंग, मैं इनको रेलवे ट्रैक के नाम से जानता हूं। और बहुत बढ़िया ये सिचुएशन कहां पे होती है वो इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे कहां पे ये पाई जाती है, लेकिन इस पर्टिकुलर पार्ट को समझिए। और उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट ये वाला कंसोलिडेशन इस लेवल पे 1100-1200 के लेवल पे जब ये ब्रेकआउट हो रहा था, ये ब्रेकआउट हुआ 1100-1200 से ये गया ऑलमोस्ट 5000 की रेंज में। देख रहे हो इस पार्ट को, मतलब पांच गुना यहां से यहां तक पैसा आपका हुआ। अब आप सोचोगे यार मैंने ये बॉटम पकड़ देना था, देखिए कितना, मैं आपको फिर रिपीट करूंगा, बॉटम और टॉप को कैच करने की कोशिश बहुत ही खतरनाक और बहुत ही डेंजरस होती है। इसीलिए चीजें जो है अपने गोल को समझिए। मान लो अगर आप मंथली टाइम फ्रेम के हिसाब से जा रहे हो तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पार्ट है 935 का, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पार्ट है यहाँ पे, या फिर छोटे टाइम फ्रेम पे जाके, क्योंकि ये फ्रैक्टल नेचर ऑफ मार्केट के हिसाब से आप देखोगे कहीं ना कहीं वीकली पे या डेली पे ऐसी करेक्शंस आपको देखने को मिलेंगी जहां पे आपको लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी मिलेंगी। ये एक स्टॉक है MINDTREE का, ये समझ गए आप। तो इंपॉर्टेंट एरिया कौन सा है मंथली के हिसाब से, ये एरिया, ये एरिया, फिर छोटे टाइम फ्रेम, क्योंकि यहाँ पे ट्वेंटी ईएमए से भी दूर दूर ये चलता जा रहा है, तो फिर आपके लिए छोटे टाइम फ्रेम इंपॉर्टेंट हो जाते हैं मंथली के हिसाब से। अभी दूरी बन गई तो वीकली को देखिए, डेली को देखिए। अब ये आसमान पे है, देखिए बार बार हमेशा इस चीज को समझिए कि जैसे ये आसमान पे आप चला गया देखिए, तो ये आसमान पे अगर आप फ्रेश इन्वेस्टमेंट इन पीक्स पे करने की कोशिश करते हो, देखिए कहीं पे भी पीक पे अगर आपको छोटे टाइम फ्रेम वहां पे रिस्क आपका ज्यादा दिखा रहा है छोटे टाइम फ्रेम भी, तो वो बहुत ही खतरनाक, बहुत ही डेंजरस होता है। इसीलिए क्योंकि टाइम करेक्शन आप देख सकते हो पीक के बाद ये कितने साल इसने पैसा ब्लॉक किया, 2018 से 2021 तक ये देख सकते हो, 2020 के मिड तक ये मान के चलिए। तो ये टाइम करेक्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसीलिए पीक्स पे इन्वेस्टमेंट करना बहुत ही डेंजरस होता है। तो इसीलिए या तो छोटे टाइम फ्रेम का यूज कीजिए या फिर इसको समझने की कोशिश कीजिए कि अवॉइड करना बेटर रहेगा। अब ऑलरेडी इतना बड़ा मूव है तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ बुकिंग लोग करते ही हैं। और साथ के साथ अगले स्टॉक को देखिए, ये एलटीआई, ये देख रहे हो, ये ब्रेकआउट हुआ, ये कंसोलिडेशन हुई कहां पे, तेईस सौ चौबीस सौ के लेवल पे, उसके बाद क्या रैली आई है। अब ये जो करेक्शन आई है, क्योंकि ये अब देखोगे छोटे टाइम फ्रेम वाइज आप इसको देख सकते हो, अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करना। अब ये सेलिंग यहाँ पे देखने को मिल रही है, एक बड़े टावर्स कुछ वॉल्यूम के देखने को आपको मिल रहे हैं। यही नहीं, ये देखिए पार्ट, ये इन्फोसिस में देखिए कितनी बड़ी कैंडल बन रही है लाल वाली इस मंथ की, और कहां पे ये सिचुएशन, वही सेम सिचुएशन इस टाइम पे Nifty IT के इंडेक्स ने ही बना के दी थी। और आप देखोगे ये दो सितंबर 2020 की बात है, उसके बाद 900 के लेवल से ये भी गया था 1900 के लेवल पे। TCS को देख लीजिए, सिमिलर सिचुएशन, TCS तो बहुत इंपॉर्टेंट था यहाँ पे भाई, तेईस सौ का लेवल ये सितंबर का बिल्कुल ब्रेकआउट का लेवल और ब्रेकआउट के नियर कंसोलिडेशन, तेईस सौ से सीधे चार हजार का लेवल। अब मैं आपको यही चीजें दिखाने वाला हूं दो हजार बीस के इस वीडियो को देखिए, ये INFY, यहाँ पे हमने पूरे इंडेक्स को समझा था और मैं आपको यही कहूंगा कि इस वीडियो को यहीं पे रोकिए। अब ये पुराना वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपका लिंक है और ऊपर आई बटन पे जाके क्लिक कीजिए, आई बटन पे जाके क्लिक कीजिए और समझने की कोशिश कीजिए कि भाई कैसे ये सिचुएशन। ये इन्फोसिस का पार्ट है, देखिए किस तरीके के ब्रेकआउट के बाद ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसोलिडेशन यहाँ पे देखने को मिल रही थी। ये कोफोर्ज का है, देख रहे हो कोफोर्ज का स्टॉक कैसे सिचुएशन भाई, करेक्शन रैली स्टार्ट। ये HCL Technologies का है 720 का लेवल। और अगला देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, देखिए ये MINDTREE का ब्रेकआउट के नियर कंसोलिडेशन या मंथली चार्ट को देख रहे होगे आप, क्या क्या बेहतरीन सिचुएशन बनती हुई दिखी थी MINDTREE की। कब का क्या लेवल है, ग्यारह सौ इक्यासी जो मैंने आपको बताया था, और ये सितंबर ग्यारह का वीडियो है दो हज़ार बीस का। उसके बाद आप देखिए ये लेवल LTI का है। इसमें सारे स्टॉक्स आपको समझा रखे हैं काफी डिटेल में, और मैं आपको यही कहूंगा एक एक नहीं, अब हम और स्टॉक्स को लेने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे TCS जैसे हमने देखा, TCS के बाद जरा कोफोर्ज को भी देख देते हैं, कोफोर्ज क्या सिचुएशन थी उस टाइम पे। ये देखिए ये कोफोर्ज कहाँ पे था उस टाइम पे, ये लेवल था सितंबर का टाइम, आप तसल्ली से देखिए दो हज़ार बीस जुलाई अगस्त सितंबर, ये सिचुएशन बन रही थी ऑलमोस्ट ब्रेकआउट के लेवल पे। और उसके बाद कहाँ तक गया है, सीधे दो हज़ार के लेवल से आप देखिए दो हज़ार का लेवल है और ये छह हज़ार का लेवल है। कोफोर्ज के बाद जरा MphasiS को देखेंगे। अब आप सोचिए कि कितनी दूरी यहाँ पे बनी है, अब कितने बड़े आ, किस तरीके से, अब डिस्ट्रीब्यूशन वाइड वाइड देखिए एक्युमुलेशन और डिस्ट्रीब्यूशन की बात आती है तो एक्युमुलेशन एक एक टाइट जोन, लेकिन जब वाइड कंसोलिडेशन होती है तो वहां पे डिस्ट्रीब्यूशन का स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलता है और उसमें इस तरीके से बड़े बड़े वॉल्यूम के टावर अपोजिट साइड के आपको देखने को मिलते हैं। MphasiS देखिए उस टाइम पे सितंबर में कहां था, ये लेवल था ग्यारह सौ, और ये देखिए कहां गया छत्तीस सौ। तो मतलब सारे IT Stocks ने किसी ने दो गुना, किसी ने तीन गुना, किसी ने चार, किसी ने पांच, तो किसी ने सात गुना तक गया। लेकिन यहां पे जो आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं, अब ध्यान से देखना इन्हीं स्टॉक्स को, आपको जो बताने की कोशिश कर रही है मंथली चार्ट है, हमेशा फोकस करना है। अगर मंथली चार्ट पे फोकस कर रहे हो तो इन एरियाज पे आरएसआई की, इन एरियाज पे, ऐसे नहीं कि आप इन एरियाज पे फोकस कर रहे हो जब मंथली का चार्ट नब्बे पे पहुंच गया। आप ये देखिए अब आप कहां पे हम मंथली के आरएसआई पे आसमान पे है, और अब आप सोच रहे हो कि Long Term Investment के लिए मैं इसको खरीदूं। जरा सोचिए, आप मंथली पे आसमान पे हो, अगर मंथली कंसोलिडेट होगा तो बड़ी गिरावट आएगी, बड़ी गिरावट आएगी तो मंथली को ठंडा होने दीजिए, एटलीस्ट सिक्सटी पर तो आने दीजिए। ये देखिए, तो ये इंपॉर्टेंट। लेकिन अगर आपको अपॉर्चुनिटी फिर भी देखनी है तो छोटे टाइम फ्रेम वाइज देखिए, क्यों? क्योंकि आप उससे अपने रिस्क को मिनिमाइज कर सकते हो। अब मैं आपको फिर से ये दिखाता हूं, यही सिचुएशन दिखाता हूं अगले स्टॉक में, मेरे पास LTI में है और इसी में आरएसआई को दिखाता हूं। देखिए बहुत ध्यान से देखना, इसी आरएसआई को देखना कहां पे हम हैं, तो क्या आपको ये जोन रिस्की नहीं लगेगा? देखिए बहुत सारे लोगों ने, मैं, मैं आपको क्लियर कट बता दूं, बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिन्होंने यहां इस लेवल पे इस स्टॉक में बाइंग की होगी। आज वो कहेंगे कि ये स्टॉक गिर गया, कब बढ़ेगा। आप देखिए ये लेवल्स देखिए तो देखिए एक बार, ये लेवल्स देखिए, इवन अगर मैं कहूं इस लेवल, इस करेक्शन को भी अगर आपने खरीदा होगा जो अड़तीस सौ के लेवल पर था, तो छोटे टाइम फ्रेम वाइज, ताकि आपका रिस्क जो है वहां पे मिनिमाइज हो जाए। और स्टॉप लॉस रिस्क मैनेजमेंट की तो बात ही छोड़िए, जब रिटेल की आप बात करते हो, छोटे निवेशकों की बात करते हो, तो वो कहते हैं भाई खरीदो और भूल जाओ, और खरीदते यहाँ पे है, और अगर ये चार साल यहाँ पे कंसोलिडेट किया तो वो भूलेंगे नहीं, फिर उनको बेचना पड़ेगा। जैसे कि ये देखिए यहाँ पे कितना टाइम कंसोलिडेशन ही चला पीक से, ये कंसोलिडेशन आप देख सकते हो कितने टाइम चला है। टाइम देखिए अब आप यहाँ पे सीधे दो हज़ार अठारह के मिड का, और यहाँ पे पूरा का पूरा कब पूरा हुआ है दो हज़ार बीस के मिड में, मैं कहूंगा एंड ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट दो साल मान के चलिए, दो ढाई साल के अराउंड का ये कंसोलिडेशन पीरियड। तो टाइम करेक्शन भी कोई चीज होती है। देखिए, देख रहे हो इस पार्ट को, ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि ये सिचुएशन आप हर जगह पे देखोगे। कहां पे देखोगे? हर जगह पे। ये देखिए जरा, ये देखिए, ये एम फॉर्मेशन आपका हो गया टॉप पे नाइनटी के एटी सिक्स के लेवल पे, ये इन्फोसिस है। अब आप कहोगे क्या करेक्शन की यहाँ पे जरूरत नहीं थी, हम ओवर वैल्यूड, ओवर वैल्यूड से भी ओवर वैल्यूड सिचुएशन में पहुंच के ऐसी सिचुएशन आ रही है। तो ये फॉल आप इसीलिए देख रहे हो क्योंकि यहाँ पे काफी दूरी हमारे पास आ चुकी है। इवन ये देखिए लेवल देखिए नाइनटीज। तो ये सिचुएशन जब आप लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से, फिर से रिपीट करूंगा, अंडरस्टैंड this, बार बार हम कहते हैं कि Long Term Investment की अपॉर्चुनिटी अगर तलाश रहे हो तो स्टार्टिंग पॉइंट आपका इन एरियाज में आएगा मंथली के, ना कि इन एरियाज में। अगर इन एरियाज में आएगा तो आप हमेशा अपने आप को फंसा हुआ महसूस करोगे। इवन मैं आपको यही कहूंगा, कोई भी स्टॉक पिछले दो साल में जो सबसे ज्यादा भागे हैं उनको देखिए, इन एरियाज में हमेशा आरएसआई के आसमानी, इसको आप ओवर वैल्यूड ओवर बॉट एरिया कह सकते हो, क्लियर कट। ये देखिए, ये एरिया आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो हम कहते नहीं आपको कि हाई मोमेंटम, लो रिस्क और हाई प्रोबेबिलिटी की अपॉर्चुनिटी जब एमएसीडी आपका बिल्कुल बेस पे स्टार्ट हो रहा होता है, आरएसआई आपका इन्हीं एरियाज में होता है और फिर आपको जो रैली देखने को मिलती है वो रैली आपको कैप्चर करनी है। तो फिलहाल वाइंड अप करता हूं इस वीडियो को, उम्मीद करता हूं इससे आपको बहुत कुछ सीखने को जरूर मिला होगा। पुराना वीडियो सितंबर वाला जरूर देखें, वहां पे सिचुएशन कैसी थी, और अब एक बार IT industry के स्टॉक्स को अपने एंड पे एनालाइज कीजिए और समझिए। Thank you, thank you for watching the video.